नमस्कार साथियों, cbvikal ITI guru में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ऐसे मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते थे, ऐसे बहुत सारे लोग थे जो किसी दूसरी कंपनी में काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, लेकिन उनके पास iTi की डिग्री नहीं है तो उनकी सैलरी कम मिल रही है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आ, किसी सरकारी विभाग में जाना चाहते हैं, लोको पायलट बनना चाहते हैं, तो उन्होंने कमेंट किया कि क्या हमें iTi करना चाहिए और किस ट्रेड से करना चाहिए। तो दोस्तों, बहुत सारे सवाल है, आज उन सवालों का सभी का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों, मैं आपको यहां पे 10 महत्वपूर्ण पॉइंट बताने वाला हूं जिससे आप iTi करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मैं आपको 100% ये नहीं कह रहा हूं कि आप iTi ही करिए, ये आप पे डिपेंड करता है। मैं आपको एक विचार दे रहा हूं, एक आइडियाज़ दे रहा हूं। इस विचार के माध्यम से आप सोचना, समझना और फिर इसके बाद अगर आपको लगता है कि यार ये बेनिफिट है, ये फ़ायदा है, तो आप करिए, आपका स्वागत है। लेकिन दोस्तों, ये मत, मत, मत कहिएगा कि मैं आपको फोर्स कर रहा हूँ। मैं दोस्तों फोर्स नहीं कर रहा हूँ। अगर आपकी इच्छा है, आप करना चाहते हैं तो iTi कर सकते हैं। क्या-क्या बेनिफिट इसके बाद हो सकता है उसको मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं और समझते हैं। एक-एक पॉइंट आपको मैं दोस्तों यहाँ पे बताने वाला हूँ। दोस्तों, आपको बता दें, अगर आप iTi करना चाहते हैं तो आपके मन में एक सवाल होना चाहिए कि हमें iTi क्यों करना चाहिए। आपको जवाब ज़रूर मिलेगा कि आपको iTi क्यों करना चाहिए। दोस्तों, आपको बता दें कि आज के डेट में, ठीक है, आज के डेट में पैसे बिना कुछ नहीं हो सकता है। आप सभी अच्छे तरीके से जानते हैं कि आज के डेट में जिसके पास पैसा है उसी की डिमांड है, उसी की, उसको सब वही पूछते हैं कि भाई कैसे हो, ठीक है। वो कहावत आपने सुना होगा, आप कैसे हैं जब तक आपके जेब में पैसे हैं। दोस्तों, वही बात है कि आज के डेट में पैसे बिना कुछ नहीं हो सकता है। अगर पैसा है तो पूरी दुनिया अपना है, अगर पैसा नहीं है तो घर भी पराया लगता है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि अगर पैसा नहीं है तो कुछ भी आप आवश्यकताएं पूर्ति नहीं हो पाती हैं। अब सवाल ये है कि इन पैसों से iTi का क्या रिलेटेड है, क्या रिलेशन है, इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। मैं दोस्तों आपको iTi करने के 10 महत्वपूर्ण ऐसे तथ्य बताऊंगा जिसे आप समझना, सोचना। इसके बाद अगर आपको लगेगा कि नहीं करना बेस्ट है तो आप 2023 में iTi कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ पर पहला पॉइंट दोस्तों देख सकते हैं, अगर आपकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, ठीक है, आप गरीब हैं, आपकी मतलब आपके घर में बेरोजगारी ज़्यादा है, तो आप लोग के लिए iTi सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। कैसे होगा इस बात को पहले समझिए। दोस्तों, अगर आपको बता दें कि अगर आपकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, अगर आपके 10 में, ठीक है, परसेंटेज अच्छे हैं और गवर्नमेंट में अगर आपका iTi हो जाता है, तो अगर आपकी iTi जब कंप्लीट हो जाएगी तो इसके बाद दोस्तों अगर मान लीजिए कि अगर गवर्नमेंट में कहीं नहीं होता है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कहते हैं गवर्नमेंट में वैकेंसी नहीं आती है, मान लेते हैं एक बार के लिए जो है कि नहीं अगर गवर्नमेंट में होता है तो किसी भी किसी प्राइवेट कंपनी में आप जो है आप खुद जाके सिलेक्शन करा सकते हैं, या तो कंपनी खुद आती है सिलेक्शन करने के लिए। तो वहाँ पे कंपनी में आप अगर जाएंगे तो कुछ ना कुछ आपको जो है इनकम वहाँ से मिल जाएगा। अगर आप बिना आईटीआई के जाते हैं तो पैसा कम मिलता है, ऐसा नहीं कि रोज़गार नहीं मिलेगा, मिल जाएगा, लेकिन ये है कि वहाँ पे पैसा कम मिलेगा। लेकिन अगर आप आईटीआई करके जाते हैं तो आपको प्लस पॉइंट होता है, टेक्निकल तौर पे आपकी भर्ती होती है और फिर आपको वहाँ पे सैलरी थोड़ी ज़्यादा मिलती है। दोस्तों ये फ़ायदा है इसका, अगर आप करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आप लोग के लिए सबसे बेस्ट होगा। अगला देखिए, अगर आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो बिना आईटीआई के, तो ये सबसे बेस्ट होगा। मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पे सैलरी कम मिलती है, ठीक है, सैलरी जो होती है वहाँ पे कम मिलती है। लेकिन आप टेक्निकल डिग्री लेकर जाएंगे, आईटीआई करके जाएंगे तो आपको वहाँ पे सैलरी बढ़ जाएगी, ये गारंटी है। दोस्तों अगर आप बात, बात करें डिप्लोमा की, ठीक है, अगर आप जो है बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डिप्लोमा किए हैं और आईटीआई किए हैं, तो आपको बता दें कि अगर आईटीआई करके कोई कंपनी में जाता है तो सबसे पहले आईटीआई वालों को लिया जाता है, डिप्लोमा वालों को नहीं लिया जाता है। और उसके पीछे रीज़न क्या है, देखो डिप्लोमा वाले एक जूनियर इंजीनियर की तरह होते हैं और जो आईटीआई होते हैं ग्रुप डी की, मतलब एक तरह से ग्रुप डी के अंतर्गत आता है और यहाँ पे एक जो है टेक्निकल के तौर पे उनकी भर्ती हो जाती है। लेकिन डिप्लोमा वालों को यहाँ पे इनकी सैलरी ज़्यादा देनी पड़ती है, ठीक है। तो इसीलिए क्योंकि कंपनी में डिप्लोमा वालों की उतना डिमांड है नहीं, तो इसीलिए जो है डिप्लोमा वालों को जो है नहीं लेते हैं, बहुत कम लेते हैं। ऐसी बात नहीं होती भर्ती नहीं है, होती है, बहुत कम होती है। आईटीआई वालों को पहले डिमांड होती है, ठीक है। तो दोस्तों ये दूसरा ऑप्शन आप लोग के लिए बेस्ट होगा। आगे देखिए तीसरा पॉइंट यहाँ पे दे सकते हैं, अगर आपका इंटरेस्ट टेक्निकल ट्रेड में है, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जब हाई स्कूल इंटर में होते हैं तो उनका जो इंटरेस्ट होता है वो किसी टेक्निकल ट्रेड में होता है, किसी भी टेक्निकल मतलब टेक्निकल चीज़ों में बनाना बिगाड़ना ये सब करना वरना। तो अगर आप इसका आप टेक्निकल ट्रेड में इंटरेस्ट रखते हैं तो ये बहुत ही कारगर आपके लिए साबित होगा। अगर आईटीआई कर लेते हैं तो आप लोग के लिए प्लस पॉइंट हुआ, क्योंकि पहली बात तो आपका टेक्निकल में इंटरेस्ट है, आपका मन लगेगा और उसके बाद जो है जो आप काम करेंगे उसमें कहीं कहीं और मन लगता चला जाएगा, तो आपकी जो प्रोग्रेस है वो बढ़ती चली जाएगी, आपकी जो सैलरी है वो भी बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। तो इंटरेस्ट सबसे बड़ी ज़रूरी होती है। अगर आपका टेक्निकल में इंटरेस्ट है तो ये बहुत ही बेस्ट साबित दोस्तों होगा। तीसरा पॉइंट बहुत ही अच्छा कारगर साबित होगा आप लोग के लिए। आगे देखिए चौथा जो पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे, अगर विदेश में नौकरी करना चाहते हैं तो टेक्निकल कोर्स करके आप जाइए, बहुत बेहतर साबित होगा। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो हाई स्कूल पास करके या फिर ग्रेजुएशन करके जाते हैं, लेकिन उनके पास टेक्निकल कोर्स नहीं होता, टेक्निकल डिग्री नहीं होती है। अगर आप टेक्निकल कोर्स करके जाते हैं, आईटीआई कर लेते हैं या फिर किसी भी ट्रेड से कर लेते हैं, तो आप लोग के लिए कहीं न कहीं उससे जो है विदेश में जो नौकरी करते हैं उसका प्लस पॉइंट आप लोग के लिए हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर अगर आप बिना टेक्निकल के जाते हैं तो कहीं न कहीं जो है ईंटा फोड़ने के लिए, कहीं बकरी चराने के लिए, भेड़ चराने के लिए, कुछ भी कराने के लिए कर देते हैं। हाँ देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है, बहुत सारे ऐसे टेक्निकल भी लोग हैं जो कभी-कभी गलत चीज़ों में चले जाते हैं, तो आपको ध्यान में रखना है, अगर जाना चाहते हैं, इंटरेस्ट रखते हैं कि मुझे विदेश जाना है, वहाँ पे जॉब करना है, तो आप सही तरीके से जाइए ताकि आपको सही जॉब मिले। फर्जी तरीके से मत जाइए ताकि आपको जो है वहाँ पे जाकर समस्याएं हो जाए, ठीक है, उसका ध्यान रखेंगे। आगे देखिए दोस्तों पाँचवा जो पॉइंट है यहाँ पे देख सकते हैं, जो पाँचवा पॉइंट है, अगर बात करें पाँचवा पॉइंट की, तो यहाँ पे जो पाँचवा पॉइंट है, अगर आप बिजली संबंधित या अन्य किसी मशीनी संबंधी कार्य कर रहे हैं तो आईटीआई बेस्ट होगा। जैसे बहुत सारे लोग हैं जो मशीनी संबंधी काम करते हैं, ठीक है, और या बिजली संबंधी कार्य करते हैं, लेकिन उनके पास टेक्निकल डिग्री नहीं होती है। तो अगर कोई वैकेंसी वगैरह आती है तो उससे मात खा जाते हैं। उनके पास डिग्री ना होने के कारण नॉलेज तो बहुत होते हैं बट टेक्निकल डिग्री नहीं होता है, तो इसलिए वो अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो अगर आप ये सब काम कर रहे हैं, बिजली संबंधी काम कर रहे हैं, कोई मशीनिंग संबंधी काम कर रहे हैं, तो आईटीआई कर लीजिए। भविष्य में आपका कहीं न कहीं जो है प्रोग्रेस वो बढ़ता चला जाएगा। कोई वैकेंसी आएगी उसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ये आपके लिए बेस्ट होगा। आगे देखिए जो छठा पॉइंट दोस्तों यहाँ पे, अगर आप लोको पायलट बनना चाहते हैं, टेक्नीशियन बनना चाहते हैं, Railway में जाना चाहते हैं तो आईटीआई सबसे बेस्ट साबित होगा। और 2023 में वैकेंसी आने की संभावना है तो बहुत ही अच्छा साबित होगा Railway लोको पायलट के लिए और उसमें टेक्नीशियन पोस्ट के लिए, ठीक है। आगे देखिए अन्य सरकारी विभाग में टेक्निकल जो है टेक्निकल के पोस्ट निकलते रहते हैं, तो आप टेक्नीशियन पद पर जो है जाना चाहते हैं तो आईटीआई बेस्ट होगा। बहुत सारे सरकारी विभाग जैसे सिंचाई विभाग में है, बोरिंग टेक्नीशियन का है, ट्यूबवेल ऑपरेटर का है और बहुत सारे जो है सेक्टर हैं जहाँ पे सरकारी विभाग में वैकेंसी आती रहती है। तो अगर आप आईटीआई किए हैं तो वहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर डिग्री नहीं रहेगी तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए सातवां जो ऑप्शन होगा ये आप लोग के लिए अच्छा साबित हो सकता है। आगे देखिए आठवां जो पॉइंट है, जल्दी जॉब पाना चाहते हैं और अच्छा पैसा कमाना चाहते हैं तो आईटीआई अच्छा होगा। दोस्तों सिंपल सी बात यह है कि जल्दी जॉब पाने का मतलब यह है कि जैसे बहुत सारे लोग होते हैं बीए बीएससी कर लेते हैं, ठीक है, तो अब क्या होता है कि रोज़गार नहीं मिल पाता है। तो अगर आप टेक्निकल आईटीआई किए हैं, कोर्स किए हैं, टेक्निकल कोर्स किए हैं, तो कहीं न कहीं आपको किसी भी किसी भी प्राइवेट सेक्टर में या गवर्नमेंट सेक्टर में आपको जल्दी जॉब मिल जाती है। आप खुद जाके सिलेक्शन करा सकते हैं, तो कंपनी प्लेसमेंट के लिए आती है तो वहाँ से भी आपको अच्छा खासा इनकम वहाँ पे मिल जाता है। तो ये आपके लिए अच्छा आइडियाज़ रहेगा, अगर आप करना चाहते हैं तो आप इसे विचार कीजिएगा। और देखिए जो नवा पॉइंट है दोस्तों, कोई टेक्निकल रोज़गार अगर स्वरोजगार अगर करना चाहते हैं, अगर आप खुद का टेक्निकल स्वरोजगार कोई करना चाहते हैं तो आईटीआई कर लीजिए, उससे आपको एक गाइड मिल जाएगी, उससे आपको थोड़ा सा एक, एक मार्गदर्शन मिल जाएगा और आपके पास छोटी सी डिग्री रहेगी जिसके आधार पे आप जो है उस टेक्निकल कोर्स को या टेक्निकल रोज़गार स्वरोजगार को आगे बढ़ा सकते हैं। तो सबसे बेस्ट होगा आप लोग के लिए। दसवां पॉइंट दोस्तों यहाँ पे है, आईटीआई में अगर टीचर बनना चाहते हैं तो आईटीआई के बाद सीटीआई करना जरूरी होगा। अगर आप आईटीआई टीचर बनना चाहते हैं, भविष्य में आईटीआई कर लेते हैं, फिर उसके बाद टीचर बनना चाहते हैं आईटीआई में ही, तो आईटीआई के बाद जो है आपको सीटीआई करना होता है। जैसे कि लोग सीटीआई करना होता है, जैसे लोग प्राइमरी में जूनियर में पढ़ाने के लिए बीएड बीटीसी वगैरह करते करते हैं, जिसे डीएलएड कहते हैं बीटीसी को। अगर आप करना चाहते हैं तो जो है आ, वो करते हैं, कोर्स करते हैं, वैसे ही आपको आईटीआई में पढ़ाने के लिए आपको सीटीआई करना ज़रूरी है। सीटीआई भी आपको जो है टीचिंग कोर्स है जो आईटीआई में पढ़ाने के लिए एलिजिबल होता है। दोस्तों ये महत्वपूर्ण दस पॉइंट है, अगर आप इसे समझते हैं तो अगर आप विचार करते हैं तो कहीं न कहीं आपको फ़ायदा होगा। और जो मुख्य तथ्य थे वो मैंने आपको बता दिया है। आई होप कि आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। आई होप कि जो डाउट आपका क्लियर होगा होगा। Thanks for watching.